दोस्तों, पहला पॉइंट है किचन की लोकेशन। तो वास्तु के अकॉर्डिंग किचन की लोकेशन आपकी साउथ ईस्ट डायरेक्शन में होनी चाहिए, जिसको अग्निकोण भी बोला जाता है, यानी अग्निकोना। तो यहाँ पर आपकी किचन का होना बहुत शुभ माना जाता है। तो ज़रूरी यह है कि आपकी किचन दक्षिण पूर्व की तरफ ही हो। अब हम बात करेंगे किचन के साइज़ के बारे में। तो जो किचन का साइज़ है वो आठ बाई दस फीट होना चाहिए, या मिनिमम साइज़ आप छः बाई सात फीट भी कर सकते हैं। छः बाई सात फीट में भी आपकी अच्छी किचन निकल जाती है। और अगर आपके पास जगह बहुत ही कम है, मैं रिकमेंड करूंगा कि अपनी किचन को आप ओपन ही रखें। देखिए, किचन घर में एक बहुत एसेंशियल रोल प्ले करती है, तो ज़रूरी ये है कि किचन इस तरह बनी हो कि आप या आपके पार्टनर बिना किसी परेशानी से आराम से कुकिंग कर सके। दोस्तों, हम बात करेंगे किचन काउंटर टॉप की हाइट के बारे में। तो जो आपके किचन का स्लैब है उसकी हाइट आप तीन फीट रखें फ्लोर से, और हाइट को आप अपने पार्टनर के अकॉर्डिंग एडजस्ट भी कर सकते हैं। तो अगर आपके पार्टनर की हाइट ज़्यादा है, यानी पाँच फीट सात इंच से ज़्यादा है, तो आप किचन का स्लैब की हाइट साढ़े तीन फीट कर सकते हैं। अगर आपके पार्टनर की जो हाइट है पाँच फीट सात इंच से कम है तो हाइट को तीन फीट ही रखें, मैं रिकमेंड करूंगा। काफ़ी बार लोग इस बात पे ध्यान नहीं देते और बाद में उनको नुकसान सहना पड़ता है और उनके पार्टनर को कुकिंग करते वक्त बहुत परेशानी होती है। तो इस चीज़ का ध्यान रख के चले। दोस्तों, हम बात करेंगे किचन के रैक्स के बारे में। तो जो किचन के नीचे वाले रैक हैं वो बड़े होने चाहिए और ऊपर वाले रैक छोटे होने चाहिए। और जो नीचे वाले रैक है आपके किचन के, उसको आपको फ्लोर से चार इंच हाइट पे रखना है, क्योंकि आप किचन को मॉडुलर कराएंगे, उसमें वुडन या फाइबर लगाएंगे, तो जरूरी यह है कि पानी वहां टच ना हो और वो खराब ना हो, क्योंकि लकड़ी खराब हो जाती है और फाइबर भी कुछ टाइम के बाद खराब हो ही जाता है। तो कैबिनेट को आप बचा के रखें पानी से, और उसके लिए आप चार इंच हाइट रखें अपने कैबिनेट की, क्योंकि काफी बार लोग क्या करते हैं कि कैबिनेट की हाइट से इसे डिसाइड नहीं कर पाते और उनका जो कैबिनेट है वो जमीन से टच कर रहा होता है, आपके जो किचन का फ्लोर है उससे टच कर रहा होता है, और वो धीरे धीरे पानी लगने के कारण खराब होते रहते हैं। तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है, जो आपका कैबिनेट है उसकी हाइट फ्लोर से चार इंच ऊपर हो। अब दोस्तों, हम बात करेंगे सिंक के फ्लोर के बारे में। जहां आपकी सिंक लगी है उसके नीचे का जो फ्लोर है उसको आपको किचन फ्लोर से एक इंच नीचे रखना है, क्योंकि किचन में काफ़ी टाइम आपका पानी का काम भी रहता है। तो ज़रूरी है कि आपका जो पानी है किचन से अच्छे से ड्रेन हो जाए। तो ड्रेनेज अच्छा रखने के लिए आपको सिंक के नीचे के फ्लोर की जो हाइट है वो किचन की हाइट से एक इंच नीचे रखनी है। अब दोस्तों, हम बात करेंगे किचन में वेंटिलेशन के बारे में। तो किचन के अंदर प्रॉपर वेंटिलेशन होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपका घर तीनों साइड से बंद है तो आप छत के ओपन कट एरिया से भी वेंटिलेशन निकाल सकते हैं, या फिर किचन के अंदर चिमनी लगाएं और एक विंडो हो तो बहुत ही अच्छी बात है। तो अगर विंडो नहीं है तो चिमनी को ज़रूर लगा लें, किसी भी अच्छी कंपनी की चिमनी आप ले सकते हैं। क्योंकि देखिए, किचन में अगर आप सफाई नहीं रखेंगे तो किचन में जो काम होता है उसकी वजह से चिकनाई किचन में जम जाती है, आपका पेंट खराब हो जाता है, आपके कैबिनेट खराब हो जाते हैं। और साफ सफाई रखनी बहुत ज़रूरी है किचन के अंदर, क्योंकि किचन एक ऐसी जगह है जहाँ आपका खाना बन रहा है, तो उसका साफ रखना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। दोस्तों, अब हम बात करेंगे विंडो के प्लेसमेंट के बारे में।
जो आपके किचन में आपको विंडो लगानी है, वो कहाँ लगानी है, ये आपको प्री डिसाइड करना है। किचन बनाते समय विंडो का ध्यान नहीं रखते और बाद में वो सिंक के ऊपर बना देते हैं विंडो को और सिंक की टैब वहाँ पर प्लम्बिंग का काम सही से हो नहीं पाता है और फिर आपको सिंक की पोजीशन चेंज करनी पड़ जाती है। तो पहले डिसाइड रखें। तो अगर आप विंडो सिंक के ऊपर बना रहे हैं तो एक फिट का गैप रखें बीच में सिंक के और विंडो के, ताकि टैब वहाँ पर लग सके, प्लम्बिंग का काम सही से हो सके। और जहाँ चिमनी लगनी है, जहाँ पर गैस स्टोव है, उसके सामने विंडो ना रखें, क्योंकि अगर आप चिमनी भी नहीं लगाते और गैस स्टोव के सामने विंडो रखते हैं तो खाना बनाने में दिक्कत आती है। और आप चिमनी का होल भी पहले ही डिसाइड कर लें कि चिमनी का अगर आप लगवाना चाहते हैं तो एक किचन में होल करा लें, क्योंकि बाद में आप चिमनी लगवाते हैं पूरा घर बनने के बाद तो तोड़ फोड़ दोबारा करनी पड़ती है। तो इन बातों का ध्यान रखें। अब हम बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ, वो है इलेक्ट्रिक स्विच। आपकी किचन में जो आप इलेक्ट्रिक स्विच लगाने वाले हैं वो भी आपको प्री डिसाइड ही करने पड़ेंगे, क्योंकि किचन में आपको गीज़र लगाना है सिंक के साथ, या फिर चिमनी लगानी है, एक मिक्सर का स्विच और फिर नॉर्मल लाइट के स्विच भी लगाने हैं। तो मान के चले कि आपके दो स्विच बोर्ड और चार प्लग तो किचन में होने ही चाहिए, और वो कहाँ लगाने हैं वो पहले ही डिसाइड कर लें। अगले पॉइंट में बढ़ते हैं कि आपको किचन में टाइल लगवानी चाहिए, नहीं लगवानी चाहिए, और लगवानी चाहिए तो कहाँ लगवानी चाहिए। तो जो टाइल है आपको किचन के फ्लोर पे नहीं लगवानी चाहिए, क्योंकि भारी सामान वहाँ पर यूज़ होता है और, और काफ़ी बार बर्तन भी गिर जाते हैं, उस वजह से टाइल घिस जाती है और टूट जाती है। और जब टूट जाती है तो आपको सेम टाइल वो नहीं मिल पाती बाद में, एक दो साल बाद। अगर आप अलग टाइल लगाएंगे तो वो अलग ही तरह दिखती है और मज़ा नहीं आता किचन को देखने में, चाहे किचन कितनी भी अच्छी बनी हो। तो आप मार्बल लगवाएं किचन में, जो मैं रिकमेंड करूंगा। और जो टाइल आपको लगवानी है वो काउंटर टॉप के और अपने ऊपर वाले रैक के बीच में लगाएं, और वहां पर डार्क कलर की टाइल लगवाना ही मैं रिकमेंड करूंगा, क्योंकि अगर डार्क कलर की टाइल लगवाते हैं तो वो जल्दी गंदी नहीं होती। जो लाइट कलर की टाइल है उस पर जल्दी गंदगी चिपक जाती है। तो इस बात का जरूर ध्यान रखें। देखिए दोस्तों, अगर आप किचन में फ्रिज रखने वाले हैं तो आप पहले डिसाइड कर लें कि फ्रिज की पोजीशन कहाँ होने वाली है, उसी हिसाब से वहाँ पर आप स्पेस छोड़ दें प्रॉपर। और वास्तु के अकॉर्डिंग जो फ्रिज का पोजीशन है वो वेस्ट में अच्छा माना जाता है, तो इस बात का ध्यान रखें, पहले ही सब कुछ प्री डिसाइड रखें तो आपके लिए बहुत फायदेमंद होगा। दोस्तों, आपका जो काउंटर टॉप है उस पर डार्क कलर का ग्रेनाइट लगवाएं अगर आप ग्रेनाइट लगवाना चाह रहे हैं, क्योंकि वो जल्दी से गंदा नहीं होता और बाद में आपको फिर लाइट कलर ग्रेनाइट से होने वाली प्रॉब्लम को सहना नहीं पड़ेगा।